नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे roland के Fantom 6 के अंदर एक्सपेंशन कैसे लोड करते हैं उसके बारे में। तो दोस्तों, roland की एक्सियल साइट से हम एक्सपेंशन डाउनलोड करके अपने Fantom के इंटरनल मेमोरी के अंदर लोड कर सकते हैं। तो आइए इस प्रक्रिया को जानते हैं कैसे होता है। ठीक है दोस्तों, एक्सपेंशन Fantom के लिए एक्सपेंशन डाउनलोड करने के लिए हमें एक्सियल साइट पे जाना पड़ेगा roland की। तो Fantom के लिए एक्सियल साइट है, यहाँ पे आप क्लिक कर दीजिए, गूगल में सर्च किया, यहाँ पे क्लिक किया और यहाँ पे हमको ये 15 एक्सपेंशन मिल जाते हैं। अब इनमें से जो भी मेरे को डाउनलोड करना है मैं उस पर सेलेक्ट करके उसको डाउनलोड कर लेता हूँ। तो सपोज़ मेरे को ये डाउनलोड करना है तो इस पर मैंने जाके क्लिक किया। क्लिक करने के बाद इसमें डाउनलोड में क्लिक कर सकते हैं या फिर नीचे आकर डाउनलोड पे क्लिक कर सकते हैं, तो ये आपकी फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी। ठीक है, ये डाउनलोड हो रहा है। ठीक है, अब ये जब डाउनलोड हो जाता है तो इस इस फाइल को मैं ओपन करूँगा। इसको कॉपी किया, फोर फाइल है और बाकी रीडमी फाइल और पीडीएफ पेन ड्राइव में पेस्ट कर देता हूँ। पेन ड्राइव में इसको कॉपी कर लेते हैं।
इस फाइल को कॉपी होने के बाद इस पेन ड्राइव को हम अपने keyboard में लगा देंगे।
ठीक है दोस्तों, अब हमको ये टेम्पो बटन को होल्ड करके keyboard को ऑन करना है। जब हम keyboard ऑन करते हैं तो ये आपका एक्सपेंशन कंप्लीट लोड होने के बाद आपको ये स्क्रीन नज़र आएगी। इसमें जितने भी एक्सपेंशन अभी इंटरनल मेमोरी में डले हुए हैं वो सारे शो करेगा। और यहाँ पे हम इसको अनइंस्टॉल करना चाहें तो कर सकते हैं, इंस्टॉल करना चाहें तो वो भी इसमें पॉसिबल है। वन इंस्टॉल कर सकते हैं और अनइंस्टॉल भी कर सकते हैं।
अब हमने पेन ड्राइव में चेक किया कि हमारे पास कौन से एक्सपेंशन है, तो दो एक्सपेंशन पड़े हुए हैं, नंबर थ्री एंड नंबर इलेवन। तो मैं चेक कर लेता हूँ अब नंबर थ्री अगर इसके अंदर डला हुआ है क्या। हाँ, नंबर थ्री अभी इसके अंदर इंस्टॉल नहीं है, तो हम नंबर थ्री को इंस्टॉल कर लेते हैं। इसको हमने नंबर थ्री को प्रेस किया, ये चार मिनट के आसपास का टाइम दिखा रहा है। तो ये अब इसके अंदर नंबर थ्री का एक्सपेंशन इंस्टॉल हो चुका है। अब हम keyboard को स्विच ऑफ करते हैं और अगेन उसको स्विच ऑन करते हैं। ठीक है, इसको लोड हो जाने देते हैं। लोड होने के बाद मेन्यू बटन प्रेस किया, उसके बाद यूटिलिटी प्रेस किया और एक्सपेंशन का इन्फो। अब हमें ये बता रहा है कि हमारे पास कितना मेमोरी अभी बचा हुआ है और कितने एक्सपेंशन इसके अंदर लोड हो चुके हैं। देखिए ये सब। तो इस तरह से हम इसके Fantom की इंटरनल मेमोरी में अपने एक्सपेंशन लोड कर सकते हैं। Thank you.